Welcome class. हम पढ़ रहे हैं हमारी ISM, ठीक है। ISM का यूनिट नंबर फोर में टॉपिक है रिलेशनशिप, रिलेशनशिप या relation between slope, Deflection and Radius of Curvature, ठीक है। ये हमारा क्या है इसका, ये हमारा एक टॉपिक है यूनिट नंबर फोर्थ का। तो हम इससे पहले कुछ थोड़ी सी थोड़ा डिस्कस कर लेते हैं। यहाँ पे देखते हैं कि हमारा किसके बीच में हमें चाहिए, स्लोप के बीच में, ठीक है, Deflection और हमारा Radius of Curvature, है ना, इसके बीच में हमें रिलेशनशिप निकालना है। स्लोप अभी ये है क्या, हमारा ये यूनिट चल रहा है, ये हमारा टॉपिक चल रहा है Deflection वाला। तो ये हमारी कोई बीम है, है ना, सिंपली सपोर्टेड बीम है। सपोज इस पे लोड आया, इस पे यूडीएल लेगा, तो इसमें क्या होगा, Deflection हो जाएगा। हमारी जो बीम की शेप है कुछ ऐसी हो जाएगी, ठीक है, डिफ्लेक्ट हो जाएगी, ये हो जाएगा Deflection इसमें। तो अब अगर हम मैं इसको एक्स एक्सिस ले लूँ, ये वाली एक्सिस हमने एक्स एक्सिस ले ली, ये वाई एक्सिस ले ली, तो क्या हो रहा है हमारा, पहले हमारा जो वाई का कंपोनेंट यहाँ पे हुआ करता था, अब वो हमारे यहाँ पे आ गया है, ठीक है। जो हमारा अपर, अगर मैं ए की बात करूँ, पॉइंट ए, तो ए जो पॉइंट है वो अब हमारा खिसक के कहाँ गया है, ए डैश पे आ गया है। ये बीम का जो लोअर पार्ट था बी पॉइंट, ये अब हमारा कहाँ गया है, बी डैश पे आ गया है, है ना। तो ये क्या हो रहा है हमारा, ये हमारा एक्स एक्सिस है, हमारा वाई एक्सिस है, यहाँ पे हमने ओरिजिन ले लिया, तो हमारा वाई जो है, वाई क्या हो गया, Deflection हो गया है, ठीक है। अगर हम देखें इस बीम को हम एक सिंगल लाइन से रिप्रेजेंट करें, ये हमारी सिंगल लाइन से रिप्रेजेंट कर दिया है पूरा बीम को, तो अब बीम जो हो गई डिफ्लेक्ट होके ऐसी हो गई है, राइट। पहले पॉइंट अगर हमारा ए यहाँ पे हुआ करता था, अब हमारा पॉइंट है यहाँ पे है। <clears throat> तो इन दोनों के बीच में जो हमारा वर्टिकल, जो हमारा, जो हमारी डिस्टेंस आ गई, ठीक है, वर्टिकल डिस्टेंस जब आ गई, पॉइंट यहाँ से यहाँ आ गया हमारा पूरी बीम का, तो वो हमारा वाई है। इस वाई को बोलते हैं ये हमारा Deflection हो गया, ठीक है। इस पर्टिकुलर सेक्शन में, इस पर्टिकुलर सेक्शन पे अगर हम इस सेक्शन पे देखें, ये पूरी बीम होगी, इसकी थिकनेस होगी, ठीक है। इस पर्टिकुलर सेक्शन पे देखें थिकनेस होगी, ए पॉइंट यहाँ पे आ गया और ये बी पॉइंट यहाँ पे आ गया। तो अगर इस एक्स एक्स सेक्शन की बात करें तो हमारे इस पे कुछ Deflection हो गया होगा, उसको बोलते हैं, हम इस डिस्टेंस को बोलते हैं, ये जो होती है हमारी Deflection, ठीक है। अगर मैं इस पॉइंट पे टेंजेंट करूँ, टेन, इस पॉइंट पे एक टेंजेंट बनाई, ठीक है, जिसको टच कर रही है, टेंजेंट इस पॉइंट पे बनाई, और इसको हमने एक्स एक्सिस के साथ हमने एंगल देखा कितना एंगल है हमारा है, तो इसको बोलते हैं हम स्लोप, ठीक है। और Radius of Curvature क्या होता है, ये हमारी बीम है, ठीक है, सिंपली सपोर्टेड बीम है। अब ये बीम हमारी क्या हो गई, इस बीम में हमारा Deflection हुआ, ये हमारे इस बीम में Deflection हुआ। अब जब ये डिफ्लेक्ट हो गई, पहले कैसी थी, स्ट्रेट थी, अब जब डिफ्लेक्ट हो गई तो एक कर्व टाइप बन गया, ठीक है। ये कर्व, अगर मैं इस कर्व को कंप्लीट करूँ, ये अगर मैं इसको देखूँ बीम को, तो इसकी शेप ऐसे हो गई। इस शेप का अगर मैं एक सर्कल ड्रॉ करूँ कि इस शेप से एक सर्कल जो बनाऊं जिसका ये आर्क रिप्रेजेंट करे, ये इतना डिफ्लेक्टेड शेप, तो अगर मैं इसको एक सर्कल बना दूं तो कुछ ऐसा सर्कल बनेगा जिसका सेंटर किधर होगा, ये होगा। तो जो इसकी रेडियस होगी उस इस इमेजिनरी सर्कल से जो हमने बनाया है इसको कंप्लीट करने के लिए, तो वो आर होगी। इस आर को ही बोलते हैं Radius of Curvature. ये कर्व है, इस कर्वेचर का जो रेडियस होगा, अगर मैं इसका एक कंप्लीट सर्कल बना दूं, उसको हम सेंटर से ओरिजिन से देखें तो हमारा जो रेडियस आएगा यहाँ तक का, ठीक है, रेडियस सब जगह सेम होगा, ये आर ये आर, तो उसको बोलते हैं हम Radius of Curvature, ठीक है। तो हम इन तीनों चीज़ों को देखने वाले हैं कि इनमें क्या रिलेशनशिप होगा, है ना, कि हमने लोड लगाया तो उसका Deflection होगा और वहाँ पे स्लोप जो आएगा उस Deflection पे पॉइंट पे टेंजेंट लेके हमारा स्लोप कितना है एक्स एक्सिस से, वो हमारा स्लोप और हमारा Radius of Curvature, कितनी हमारी बीम जो है बेंड हुई है तो उसकी रेडियस देखो, अगर हमारी बीम ज़्यादा बेंड हो रही है तो उसकी रेडियस ज़्यादा होगी, ठीक है, बीम हमारी स्ट्रेट है, थोड़ी सी बेंड हुई है तो उसकी रेडियस अलग होगी, तो अलग अलग केस में रेडियस हमारी कर्वेचर अलग अलग होगी। तो हम हमारा पढ़ते हैं relationship between slope Deflection, relationship between slope Deflection and Radius of Curvature. हमने क्या किया, कंसीडर किया है स्मॉल पोर्शन पी क्यू, ये हमने एक पी क्यू पोर्शन है जो कंसीडर किया है किसी बीम का जो डिफ्लेक्ट हो रही थी, ठीक है, तो उसकी ये डिफ्लेक्टेड शेप बनाई हुई है, है ना। जो बैंड है into an arc of figure में रिप्रेजेंट किया गया है, ये एक आर्क टाइप है, बैंड हो गया, इसको शो किया गया फिगर में, that is R P, point R P and that is point Q. तो, तो इसमें जो पॉइंट पी है हमारा, ठीक है, इस पॉइंट पे हमने टेन, इस पॉइंट पे हमने टेंजेंट लेते हुए हमने एक स्लोप लिया है, that is हमारा थीटा, और एक हमने इस पॉइंट पे लेते हुए टेंजेंट, इस पॉइंट पे टेंजेंट लिया है, ठीक है, तो हमारा यहाँ पे एंगल चेंज हो गया थीटा प्लस डी थीटा, कुछ हमारा एंगल बढ़ गया, ठीक है। ये हमने एक्स एक्सिस लिया, ये हमने वाई एक्सिस लिया है। अभी यहाँ से लेके इस पॉइंट के बिल्कुल डाउन करा तो ये जो डिस्टेंस होगा इसको हमने बोला ये डी एक्स है, ठीक है, और ये डिस्टेंस हमने बोल दिया ये हमारा है डी वाई डिस्टेंस है, ठीक है।
ऐसे। ये जो आर्क है, इसकी जो लेंथ है वो हमारी डी एस है। D S is a length of beam P Q ये बीम है या फिर जो आर्क है हमारी बीम डिफ्लेक्ट हो गई है, उसका जो आर्क है, ये पी क्यू ये क्या है हमारी लेंथ ऑफ़ बीम आर हमारा यहाँ पे रिप्रेजेंट कर रहा है हमारा रेडियस ऑफ़ आर्क ये जो आर्क है, इसका अगर हम एक इमेजनरी सर्कल बनाए कंप्लीट करें तो उसका जो रेडियस होगा, यहाँ ओ ओरिजिन से वो क्या है, होगा सी ले लेते हैं इसको, ठीक है। सी ले लिया हमने इसको, ये आर क्या और रिप्रेजेंट करा हमारा रेडियस ऑफ़ आर्क ये मतलब यहाँ से लेके और यहाँ तक का डिस्टेंस ठीक है? रेडियस ऑफ़ आर्क सी हमारा यहाँ सेंटर ऑफ़ आर्क है थीटा एंगल है, जो हमारा टेंजेंट पी पर टेंजेंट लेके उसे लिया गया है, ठीक है? एक्स एक्स एक्सिस के साथ, ऐसे ही हमारा theta plus d theta angle है विच द टेंजेंट क्यू पे बना रहा है हमारी क्यू पे हमारा टेंजेंट लिया, उससे हमारा एक्स एक्सिस के साथ एंगल लिया है टेंजेंट लेके, ठीक है? जो हमारा थीटा प्लस डी थीटा है, क्योंकि यहाँ से लेके यहाँ तक आने में हमारा कुछ एंगल डी थीटा चेंज हो गया होगा। फिर हमने ज्योमेट्री से देखा कि हमारा जो एंगल पी सी और क्यू है वो हमारा डी थीटा होगा, ठीक है? तो एंगल जो हमारा होगा पी सी क्यू वो डी थीटा होगा। अभी हमें एक प्रॉपर्टी पता है हमारी तो ये हमारा एंगल जो है, हमने ये वाली लाइन सीधी सीधी आगे बढ़ाई तो ये वाला एंगल भी हमारा क्या होगा? थीटा ही होगा। ये स्ट्रेट लाइन है, ठीक है? एक तरीके से स्ट्रेट लाइन है ये। ये स्ट्रेट लाइन को रिप्रेजेंट कर रहे हैं। अभी हम बात करते हैं हमारी आगे कि जो हमारी, हमको पता है एक फॉर्मूला क्या? कि हमारा होता है angle equals to arc upon radius है ना? Angle angle is equals to क्या होता है? एंगल इज इक्वल्स टू होता है हमारा आर्क अपॉन हमारा रेडियस ठीक है? ये होता है। अभी यहाँ पे हमारा जो एंगल है वो क्या है हमारा यहाँ पे? अगर हम इस एंगल को ले डी थीटा को और आर को और डी एस को, इसमें अगर हम ये वाला फॉर्मूला लगाएँ अपना तो हमारा एंगल है हमारा d theta is equals to arc है हमारा, ये डी एस लेंथ का है, ठीक है? देखते हैं यहाँ पे ये हमारा एंगल इस, इसमें लगा रहे हैं हम पी सी क्यू में हम लगा रहे हैं, हमारा एंगल डी थीटा है, ठीक है? और d theta equals to arc arc हमारा क्या है? डी एस है अपॉन रेडियस क्या है हमारा आर ठीक है? तो हमने ले लिया आर रेडियस तो हम यहाँ से आर की वैल्यू निकाल सकते हैं हमारी, यहाँ से हमारी आर क्या आ जाएगी? आर आ जाएगी हमारी D S upon d theta इससे हमने ये लिखा, ठीक है? अभी जो हमारा, अगर हम बात करें डी एस हमारा क्या है? डी एस हमारा क्या है? इज़ वेरी स्मॉल अगर हमारा डी एस बहुत छोटा है तो हम डी एस को इज इक्वल ले लेंगे डी एक्स के, ठीक है? ये जो डी एस है, ये इसको हमने डी एक्स के इक्वल ले लिया इन दोनों को, ठीक है?
तो हम अपने आर को लिख सकते हैं R equals to d x upon d theta ठीक है? या फिर अगर हम इसको रिवर्स करके वन अपॉन आर की वैल्यू क्या आ जाएगी, अगर हम इसको रिवर्स लिखें तो ये हम इसको लिख सकते हैं d theta upon d x ठीक है? ये क्या हो गया हमारा Radius of Curvature में और थीटा क्या है हमारे यहाँ पे? स्लोप में हमारा रिलेशनशिप आ जाता है। अब हमें, अब हम यहाँ से टेन थीटा की बात करते हैं। ये जो है, ठीक है, इसको हम यहाँ साइड में बना लें ताकि प्रॉपर दिख जाए। तो ये हमने यहाँ पे बनाया, ये हमारा थीटा है, ठीक है, ये हमारा डी एस और ये हमारा डी वाई ओके। तो यहाँ से टेन थीटा की वैल्यू क्या आएगी? इससे हमने निकाली टेन थीटा क्या आएगी यहाँ से हमारी? पी क्यू इसको हमने नाम दे दिया, कुछ ए नाम दे देते हैं यहाँ पे। P Q R P Q T okay हम बात करें हमारे पी क्यू एंड टी की तो in P Q T tan theta की वैल्यू कितनी आ जाएगी? D y upon d x सबको ही पता है d y upon d x होगी यहाँ से टेन थीटा की वैल्यू ठीक है, अगर हमारा थीटा क्या है? अगर हमारा थीटा बहुत ज़्यादा स्मॉल है, छोटा है थीटा हमारा छोटा एंगल है, हम छोटे से आर की बात करें, हमने एक सेगमेंट लिया स्मॉल पोर हमने पहले बात करी थी consider a small portion P Q ठीक है। तो हम टेन थीटा को क्या लिख सकते हैं? हम टेन थीटा को सिंपल थीटा लिख सकते हैं। तो यहाँ से हमारी थीटा की वैल्यू क्या आ गई? D y by d x ये क्या रिप्रेजेंट कर रहा है? जो हमारा पहला बॉक्स है, देखो tan theta equals to d y by d x theta हमारा स्मॉल है तो टेन थीटा की वैल्यू आ गई हमारी सिंपल थीटा लिख सकते हैं theta equals to d y by d x ठीक है। जो फ़र्स्ट रिलेशनशिप है हमारा बता रहा है Radius of Curvature में और स्लोप में रिलेशनशिप सेकंड बता रहा है हमारा स्लोप में और वाई क्या है हमारा Deflection वीडियो की स्टार्टिंग में बताया था कि Deflection क्या होता है, ठीक है, कैसे क्या होता है डिस्टेंस होती है एक हमारी तो डी वाई आ गया हमारा। अगर हम इसको डिफ्रेंशिएट करें इक्वेशन नंबर इसको हमने इक्वेशन नंबर वन बोल दिया, इसको हमने इक्वेशन नंबर सेकंड बोल दिया। अगर हम डिफ्रेंशिएट करें डिफ्रेंशिएट करें इक्वेशन नंबर सेकंड को with respect to x with respect to x तो हमारा क्या मिलेगा? हमने डिफ्रेंशिएट करना है डी थीटा को by d x equals to यहाँ क्या आ जाएगा? D by d x of d y by d x ऐसा हो जाएगा, ठीक है। इसको हम कैसे लिख सकते हैं? D theta upon d x is equals to d theta upon d x equals to d two y by d x square ठीक है। ये आ गई हमारी इक्वेशन नंबर थर्ड।
ये आ गई हमारी इक्वेशन नंबर थर्ड ओके अब हम d theta upon d x अपनी इक्वेशन नंबर वन से देखते हैं क्या वैल्यू थी। From equation number one one upon R की वैल्यू कितनी थी? D theta upon d x put in equation number putting in equation third में रखें तो हमारा क्या मिलेगा हमको? अगर हम थर्ड इक्वेशन में रखेंगे तो हमारा क्या मिलेगा हमको? One upon R is equals to d theta upon d x is equals to ये क्या आ जाएगा? D two y upon d x square ठीक है? एक रिलेशनशिप ही हो गया हमारा कर्वेचर में स्लोप में और Deflection में, ठीक है? यही हमारा वो था हमारा कंसर्न था हमारा, ठीक है? कि हमें क्या बात करनी थी हमारी स्लोप में कर्वेचर में और हमारे Deflection में क्या रिलेशनशिप है। अगर हम इसको बेंडिंग मोमेंट में देखें तो क्या आएगा हमारा? वन अपॉन हमने एक इक्वेशन पढ़ी है बेंडिंग मोमेंट की क्या थी? M upon I equals to sigma upon Y is equals to E upon R right तो अगर हम यहाँ से वन अपॉन आर की वैल्यू निकालें फ़र्स्ट और थर्ड टर्म को लेके तो यहाँ से क्या आएगी? M is equals to one upon R ठीक है? और यहाँ पे आ जाएगा ई और आई वन अपॉन आर की जगह हम एम अपॉन ई आई लिख सकते हैं। तो हमने यहाँ से अपनी इस फोर्थ इक्वेशन में रख दी वन अपॉन आर की वैल्यू तो हम लिख सकते हैं M upon E I is equals to d theta upon d x is equals to d two y upon d x square. तो हमारा मूवमेंट में, स्लोप में और हमारा Deflection में हमारा रिलेशनशिप आ जाएगा। ठीक है। अभी हमने इसमें क्या एज्यूम किया है कि जो इक्वेशन है ये बेस्ड है कि सिर्फ़ बेंडिंग मोमेंट पे, ठीक है। इसमें इफ़ेक्ट ऑफ़ शियर वो जो है वो बहुत ही स्मॉल है तो हमने उसको क्या किया हुआ है नेग्लेक्ट किया हुआ है, ठीक है। इसमें हमने शियर फोर्स नहीं लिया हुआ है कि अगर हमारा शियर की वजह से Deflection है, हमने उसको नेग्लेक्ट किया हुआ है। सिर्फ़ बेंडिंग मोमेंट की वजह से Deflection जो है वो देखा, क्योंकि जो हमारी बीम होती है मेजरली उसमें जो Deflection होता है वो हमारी बेंडिंग मोमेंट की वजह से ही आता है, ठीक है। तो यहाँ से हम मोमेंट की वैल्यू भी निकाल सकते हैं। हमारी मोमेंट की वैल्यू क्या आएगी? M equals to M upon E I is equals to d two y by d x square ये आ जाएगा हमारा वाई Deflection में और हमारे बेंडिंग मोमेंट में रिलेशनशिप ठीक है? तो इस लेक्चर में इतना ही। हम आगे नेक्स्ट लेक्चर में कंटिन्यू करेंगे। Thank you so much.